नमस्कार किसान भाईयों अपना क्रशी बाजार योट्यूब चैनल में आपका स्वागते तो किसान भाईयों आई यह जान लेतें आज के बड़ी सादरी मंडी के पाऊ क्या रहें तो देखतें इस वीडियो के अंदर तो किसान भाईयों मुंखली नियूंतम पाँजा दो सो उच्तम सतावन सो तक आज मुंखली बिकाएं किसान भाईयों और अपन बात करेंगे किसान भाईयों सोयबिन की तो नियूंतम तीन जान नो सो उच्तम सेताली सो तक आज सोयबिन बिकाएं बड़ी सादरी मंडी के अं अपन बात करेंगे किसन बाई और अपन बात करेंगे आपन गेहुं की तो नियूंतम तेजिथो पचाद उस्तम बिकाये गेहुं और हपन बात करेंगे किसान बाइयो इस सब गोल की बड़ी सादली मंडे में तो नियूंतम 11800, 49500 तक भी खाएं और अपन बात करेंगे जो गी तो नियूंतम 19900, 29500 किसान बाईयो एक आवश्यक जान करिये तो देखें सभी किसान बाईयो को यह जान कर खुशे होगी पादन संगठन जहां अनेक किसान मिलकर FPO का निर्मान करते हैं जहां किसान फसल की बुवाई से लेकर मंडी में बेचने तक का सफर साथ साथ करते हैं कोई समस्चा का सामना ना करना पड़े इसके लिए हमने अभी आप यह देख सकते हैं सभी वरकार का खाद इस्टोक कर रहा हैं और हमारा जो कारी सहत्र है बड़ी साधली तेसिल के अंदर जिसमें निकूम बानुजा पेंड खेरमालिया कचूमरा पुनावली बाटोली इन इसानों को सजक्त करने के लिए दस हजार आर्मर प्रोड्यूसर और्गिनाजेशन ग्रिशी उत्पादर संगठन मनाने की योजना भी लॉंच इस सिजन में किसी समस्चा का सामना ना करना पड़े सभी परकार की दवाईयां आपको इस एप्यो पे मिल जाएगी चाए वह सब्सक्रांण और में खरणा में खरणाए परकार की आपको उचित किमत पर उपलब्द करवा रहा हैं यह उपलब्द कर यह कर्ण मान विकास केंदरची तोडगड के मार्क दर्शन में बुलन्दियों को चूरा है आप हमसे संपर्ख कर सकते हैं मैं इस FPO में CEO की पोश्ट पर कारिज़त हूँ जिसमें मेरा नाम गोपाल डाएंगी है मैं यही इस्तानी रतनपूर गाउं से बिलोंग करता हूँ और यह हमारे कमलेजी जनवा जो पिंड गाउं से बिलोंग करते हैं यह FPO हम दोनों चला रहे आज इस FPO में शुरुआत से अभी तक 300 से भी ज़्यादा किसान जुड चुके हैं और आप सभी किसान भाईयों को यह जान के खुशी होगी जो यूरिया डियेपी जो मार्केट में बलेफ होता है वो इस परकार से यहां कोई समश्चन नहीं आएगी तो किसान भाईयों अगर आप अभी तक इस FPO से नहीं जुड़े हो अगर आप बड़ी सादली शत्र के हो तो आज ही आप इस FPO से जुड़े और इसकी सिवाओं से लाबान दित होए और आप भी अगर हमारे सदश बनना चाते हैं तो इन नंबर पर कॉल करके आप सदश ब